दोस्तो ओम नमस्षिवाय दोस्तो रविवार के दिन सुर्य को जल देते समय लोटे में डाल लें यह एक चीज जन्म जन्मांतर की गरीबी खत्म कर देगा साथ साथ आपके जीवन की सभी प्रेशानिया हो जाएंगी खत्म और आपकी साथ पुर्ष्टे तक करेंगी पैसो प दोस्तो बात करते हैं रविवार के दिन किये जाने वाले कुछ महत्मकून उपायों के बारे में दोस्तो सनातन धर्म में सूर्य को जल देने की परमपरा है वैदिक काल से चली आ रही यह परमपरा आज भी निभाई जाती है सूर्य की पूजा भगवान राम प्रतेक दिन किया करते थे सास्त्रों में भी कहा गया है कि हर दिन सूर्य को जल देना चाहिए सूर्य को प्रतेक्ष देवता माना जाता है क्योंकि हर दिन इनके दर्शन प्राप्थ होते हैं बहुत से लोग इस नियम का पालन भी करते हैं लेकिन इसके भी नियम हैं जिने जानकर सूर्य को जल दे तो जीवन के विवन छेत्रों में इसका लाब प्राप्त किया जा सकता है जोतिस में बताया गया है कि जिस किसी की कुंडली में सूर्य कमजोर होता है उसे प्रती दिन शुरे को नियमों का पालन करते हुए जल देना चाहिए, अगर आप नियमा अनुसार सूरे को जल दें तो इसका लाब प्राप्त किया जा सकता है जाने सूरे को जल देने के फैसा स्त्र में सूरे को आत्मा का चारक बताया गया है नियमित सूरे को जल देने से आत्म सुद्धी और आत्म बल राप्ध होता है सूरे को जल देने से आरोग्य लाब मिलता है सूरे को नियमित जल देने से सूरे का प्रभाब सरीर में बढ़ता है और यह आपको उड़ जावान बनाता है कारचित्र में इसका आपको लाब मिलता है जिनकी नौकरी में परिशानी चल रही हो तो वह प्रती दिन नियमत रूप से सुर्य को जल देना शुरू करे तो उच्छ अधिकारी से सहुग मिलता है और मुश्कलें दूर होती है बात करे कि कैसे दें आप भग्मान शुर्य देव को जल जन दोस्तो सुर्य को जल देने के नियमों के बारे में कहा जाता है कि सुर्य को इसनान के बाद तामे के बरतन से जल अरपित करें सुर्य देव को जल चड़ाने का एक समय होता है सुर्य के उद्य होने के एक घंटे के अंदर अर्द देना चाहिए आप चाहें तो सुबह आठ बजे तक सुर्य को जल दे सकते हैं सुर्य को जल देने से पहले जल में चुटकी भर हल्दी या लाल चंदर आवश्य मिलाएं और लाल पुस्प के साथ जल दें सुर्य को जल देते समय आपका मुख पूर्व दिसा की ओर होना चाहिए अगर कभी ऐसा हो कि सुर्य नजर न आए तब भी उसी दिसा की ओर मुख करकर ही आप सुर्य देव को जल दे ज्या दोस्तों सुर्य को जल देते समय लाल वस्तर पहने लाल कपड़ों में अर्द देना बहुत अच्छा माना गया है सुर्य को अर्द देते समय हाथ सर से उपर होना चाहिए ऐसा करने से सुर्य की साथो किरणे सरीर पर पड़ती है सुर्य देव को जल अरपित करने से नव गरह की भी किरपा आप पर सदे बनी रहती है और साथी साथ भगवान सुर्य देव को जल देने के साथ आप कुछ मंत्रों का जाप करें इससे बल बुद्धी विद्य और दिव्यता प्राप्त होती है यह दोस्तो वैसे तो भगवान सुर्य देव के विविन मंत्र हैं लेकिन आपको हम कुछ मंत्र बता देते हैं इन मंत्रों का आप सुर्य को जल देते समय नवस्य जाप करें दोस्तो मंत्र इस प्रकार है दोस्तो भगवान सुर्य देव के विविन मंत्र हैं आप किसी भी मंत्र का कोई भी मंत्र लें कम से कम 21 वार उस मंत्र का जाप करें और सूरे को जल चड़ाने के बाद आपको परिक्रम अवश्य करनी चाहिए बहुत से पुरान के नुशार सूरदेव का ध्यान करते हुए परिक्रमा करने से हमारी सभी परिशानियां दूर हो सकती है व्यक्ति की सभी एक्छाएं सूरदेव पूरा करते हैं इसलिए जल चड़ाने के बाद आप कम से कम शातवार परिक्रमा करें जब आप सूरदेव को अर्द दें अर्द देने के बाद आदित्ते हिर्दे स्रोत का पाठ भी अवश्य करें आपके जीवन की जो भी परिशानिया है वे परिशानिया धीरे धीरे खत्म होने लगेंगी और आपको ऐसा करने से विशेश सुब फलो के प्राप्ति होंगी और साथे साथ आपको बता दें कि सूरदेव को जल चड़ाते समय ये गलती आप बिल्कुल ना करें जा दोस्तों सूरदेव को जल चड़ाने का सबसे अच्छा समय सुबह सुबह काई ही होता है कोशिस करें कि आठ बजे से पहले सूरदेव को आप जल चड़ा दें जल चड़ाते समय जूते चपल नहीं पहनना चाहिए नंगे पैर ही आप सूरदेव को जल चड़ाएं जल चड़ाने के बाद ध्यान रखें कि वह पानी आपके पैरों पर नहीं आना चाहिए जा दोस्तों ध्यान रखें कि जब भी आप सूरदेव को जल दें तो इस प्रकार जल चड़ाएं वहजल आपके पैरों पर नहीं आना चाहिए अन्य था इसका सुब परणाम प्राप्त ना होकर दुस प्रभाबों का आपको सामना करना पड़ सकता है और साती सात सूर्य को जल देते समय रखें इन बातों का ख्याल बढ़ेगा मान और सम्मान जिहां दोस्तों सारी देने वाला सूर्य ही है जो तिसमें सूर्य को स्वास्थ पिता आत्मा का कारक माना जाता है अगर कुंडली में सूर्य मजबूत होता है तो व्यक्ति को यस की प्राप्ति होती है इसके अलावा कई स्वास्थ संबंदी समस्यां का कारण भी सूर्य देव को माना जाता है ऐस सूर्य को अर्द देने के भी नियम होते हैं इन नियमों का पालन ना किया जाए तो आपको सुब फलो की प्राप्ति नहीं होती आईए जानते हैं सूर्य को जल देते समय किन नियमों का पालन करना चाहिए और क्या कैसाबधानी आपको बरतनी चाहिए सुबा जल्दी उठें और इसनान आदिश निर्वत्र होने के बाद सुरदेव को जल दें सुबा जल्दी से जल्दी उठकर अर्द देने पर ही इसका लाब होता है जब सुर्य की रोशनी तेज हो या चुबने लगें तब जल देने से कोई लाब नहीं होता और साथ साथ आपको बता दें कि बिना इसनान किये सुर्य को कभी अर्द नहीं देना चाहिए तो सुर्य को अर्द देने वाले जल में नीला रंग मिलाएं ऐसा करने से आपको सुब फल ब्राप्त होने लगेंगे और साथे साथ स्वास्त और उर्जा के लिए सूर्य को अर्द देने वाले जल में रोली या लाल चंदर मिलाकर जल चड़ाएं इसके अलावा सीग्र विवा और सुखद वैवाइक जीवन के लिए आप हल्दी मिलाकर सूर्य को अर्द दें ऐसा करने से आपके जीवन में खु में लाल गुड़ल का फूल डाल कर चढ़ाएं इससे आप जो भी कार रहे हैं के लिए जा रहे हैं किसी भी काम के लिए जा रहे हैं उसमें आपको आवस्य ही विज़्ैपराप्त होगी सातसाथ पित्र सांती और बादा के निवारण के लिए जल में तिल और अक्षत मिलाकर जल चढ़ाएं सूरह को अर्द दें ऐसा करने से आपके पित्र सांत रहते हैं और कारे में जो भी बादा आती हैं वे बादाएं समाप्त होती हैं अगर जीवन में हर तरह का लाब प्राप्त आप करना चाहते हैं तो सूरह देव को आप साधा जल चढ़ाएं जल चढ़ाने के बाद थोड़ा जल बचा लें इसके बाद अपने मस्तक कंठ और दोनों बुजाओं पर इस जल को लगाएं इससे आपका सूरह प्रबल हो जाएगा और आपको सुब फलो की प्राप्ति होने लेगी जै दोस्तों इस वीडियो में हमने आप आपको बताया सूरह देव को जल चढ़ाने के कुछ नियमों का पालन और साथे साथ किस प्रिकार आप अपने सूरह को मजबूत कर सकते हैं जिससे आपके जीवन में खुशियां खुशियां हो जै दोस्तों वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें जैद आ कर दोस्तों व्रुषा